आज का हमारा टॉपिक है divide a line segment into a given ratio method two. इस वीडियो में हम एक लाइन सेगमेंट को गिवन रेशो में डिवाइड करना सीखेंगे और इसमें हम मेथड टू को डिस्कस करेंगे। तो इसके लिए एग्जांपल लेते हैं। Divide a line segment A B of length six centimetre into the ratio two to three, यानी हमने एक लाइन सेगमेंट ए बी जिसकी लेंथ होगी सिक्स सेंटीमीटर उसको गिवन रेशो में डिवाइड करना है और रेशो हमें दी गई है टू रेशो थ्री। तो कंस्ट्रक्शन स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम एक line segment A B draw करेंगे जिसकी लेंथ होगी सिक्स सेंटीमीटर। तो हम एक स्केल लेंगे और स्केल की मदद से एक लाइन सेगमेंट ड्रॉ कर लेते हैं सिक्स सेंटीमीटर का। तो ज़ीरो से सिक्स तक हम एक लाइन सेगमेंट ड्रॉ कर लेंगे। इसको हम नाम दे देंगे ए बी का और इसकी लेंथ लिखेंगे सिक्स सेंटीमीटर और ये स्टेप हम अपने कंस्ट्रक्शन स्टेप्स में लिखेंगे। Draw a line segment A B of length six centimetre. इसके बाद हमने इस लाइन सेगमेंट को रेशो टू रेशो थ्री में डिवाइड करना है। तो मेथड टू इस तरह से है कि हमने पॉइंट ए और बी पर दो सर्कल्स ड्रॉ करने हैं। एक सर्कल का रेडियस हम रखेंगे टू और दूसरे का रखेंगे थ्री सेंटीमीटर, क्योंकि जो रेशो हमें दी गई है वो रेशो दी गई है टू रेशो थ्री। तो हम एक स्केल लेंगे और एक कंपास को स्केल की मदद से थ्री सेंटी टू सेंटीमीटर जितना खोल लेंगे। तो हम इसको टू सेंटीमीटर जितना ओपन कर लेते हैं। अब स्केल को रिमूव करके कंपास का नीडल पॉइंट ए पर रखते हुए हम एक सर्कल ड्रॉ करेंगे जिसका रेडियस है टू सेंटीमीटर और ये स्टेप हम लिखेंगे taking centre A draw a circle of radius two centimetre, यानी हमने पॉइंट ए को सेंटर रखा है और इस पर एक सर्कल ड्रॉ किया है जिसका रेडियस है टू सेंटीमीटर। अब इसके बाद हमने दूसरा सर्कल ड्रॉ करना है जिसका रेडियस होना चाहिए थ्री सेंटीमीटर, क्योंकि हमारी रेशो है टू रेशो थ्री। तो हम दोबारा से स्केल लेंगे और अब इसकी मदद से कंपास को थ्री सेंटीमीटर जितना ओपन करेंगे। तो कंपास का नीडल पॉइंट हम रखेंगे ज़ीरो के ऊपर इस तरह से और पेंसिल वाला पॉइंट रखेंगे थ्री के ऊपर इस तरह से। तो अब हम स्केल को रिमूव करके कंपास की मदद से पॉइंट बी को सेंटर रखते हुए एक सर्कल ड्रॉ कर लेंगे और इस सर्कल का रेडियस है थ्री सेंटीमीटर। तो ये पॉइंट हम लिख लेते हैं। टेकिंग बी एज सेंटर, यानी अब हमने बी को सेंटर रखा है, draw a circle of radius three centimetre और अब हमने एक सर्कल ड्रॉ किया है जिसका रेडियस है थ्री सेंटीमीटर। अब इसके बाद हमने पॉइंट ए और बी पर एक्यूट एंगल ड्रॉ करना है। एक्यूट एंगल कौन सा होता है? 90 डिग्री से छोटा कोई भी एंगल हम ले सकते हैं, उसे हम कहते हैं एक्यूट एंगल। तो इसके लिए हम एक प्रोटेक्टर ले लेते हैं और प्रोटेक्टर का मिडल पॉइंट हम रखते हैं पॉइंट ए के ऊपर और इसकी जो ज़ीरो वाली लाइन है ये लाइन सेगमेंट ए बी के साथ आनी चाहिए। तो अब हमने कोई भी एक्यूट एंगल लेना है ज़ीरो से 90 के दरमियान।
तो हम यहाँ पर एक एंगल ले लेते हैं 40 डिग्रीज का, यानी हम 40 के सामने यहाँ पर एक निशान लगा लेंगे इस तरह से। और अब प्रोटेक्टर को रिमूव करके इस निशान को ए से मिलाते हुए एक रे ड्रॉ करेंगे। तो हम स्केल रखते हुए पॉइंट ए को इस निशान से मिलाते हुए एक 40 डिग्री का एंगल ड्रॉ कर लेते हैं। तो ये हमने एक रे ड्रॉ की है। इस रे ने जिस पॉइंट पर सर्कल को कट किया है उस पॉइंट को हम कह देते हैं सी, और ये पॉइंट हम लिखेंगे at point A draw an angle of 40 degrees, the ray of angle 40 cuts the circle at point C। यानी जो रे हमने एंगल 40 के लिए ड्रॉ की थी इसने सर्कल को पॉइंट सी पर कट किया है। अब जितना एंगल हमने ए पर ड्रॉ किया है इतना ही हमने बी पर ड्रॉ करना है, लेकिन दूसरी साइड पर करना है। यानी अगर हमने लाइन सेगमेंट ए बी के ऊपर 40 डिग्री का एंगल ड्रॉ किया है तो अब दूसरा 40 डिग्री का angle line segment A B के नीचे की तरफ ड्रॉ करेंगे। तो हम दोबारा से प्रोटेक्टर लेंगे और अब इसका जो मिडल पॉइंट है वो हमने रखना है बी पर, और इसकी ज़ीरो वाली लाइन को इस तरह से ए बी के ऊपर दूसरी तरफ रखना है। तो अब हमने ऊपर 40 डिग्री का एंगल ड्रॉ किया था तो नीचे भी 40 डिग्री का ही एंगल ड्रॉ करेंगे। तो अब हम 40 डिग्री के सामने यहाँ पर एक निशान लगा लेते हैं। तो इस तरह से हम एक निशान लगाते हैं और अब स्केल की मदद से पॉइंट बी को इस निशान से मिलाते हुए एक रे ड्रॉ करेंगे। तो हम स्केल रखते हैं और बी को इस निशान से मिलाते हुए एक रे ड्रॉ कर लेंगे और इस रे को नाम दे देते हैं, सॉरी इस रे ने जिस पॉइंट पर सर्कल को कट किया है उस पॉइंट को हम नाम दे देंगे डी, और ये पॉइंट लिखते हैं स्टेप्स ऑफ कंस्ट्रक्शन में। Draw an angle of 40 degrees at point B on the opposite side of previous angle by a ray which cuts the circle। यानी अब हमने 40 डिग्री का एंगल दूसरी तरफ ड्रॉ किया है एक रे की मदद से, और ये रे पहले वाले सर्कल को कट करेगी at point D, point D के ऊपर। अब इसके बाद हम पॉइंट सी और डी को ज्वाइन कर देंगे। तो हम स्केल की मदद से पॉइंट सी और डी को ज्वाइन कर लेते हैं और जिस लाइन सेगमेंट की मदद से हमने सी और डी को ज्वाइन किया है ये लाइन सेगमेंट ए बी को कट कर रहा है पॉइंट ओ के ऊपर। तो हम ये स्टेप लिखते हैं, join point C with D by a line segment which cuts the line segment A B at point O। यानी हमने सी और डी को एक लाइन सेगमेंट की मदद से ज्वाइन किया है जिसने ए बी को पॉइंट ओ पर कट किया है। अब ये जो पॉइंट ओ हमारे पास आया है जिसने ए बी को कट किया है, ये ए बी को टू रेशो थ्री में डिवाइड करता है। इसका मतलब ये है कि ए से ओ तक और ओ से बी तक रेशो बनती है टू थ्री।
तो हम लिखेंगे line segment A B is divided into ratio two ratio three by the point O, यानी पॉइंट ओ की मदद से ए बी को हमने रेशो टू टू थ्री में डिवाइड कर लिया है। तो इस तरह से मेथड टू की मदद से हम लाइन सेगमेंट को गिवन रेशो में डिवाइड कर सकते हैं। तो आज का हमारा टॉपिक था divide a line segment A B in a given ratio.